Hi guys, welcome to my channel. आज मैं बताऊंगी आपको ब्राइट स्किन कैसे बना सकते हो बहुत अच्छे तरीके से। इसके लिए सबसे पहले आपको एक कॉमन चीज़ ग्राम फ्लोर, जिसको बेसन भी कहते हैं, 1 टेबलस्पून बेसन लेना है, 1 टेबलस्पून दही लेना है, कर्ड। कर्ड हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा है। इसके बाद 1 टेबलस्पून शहद। शहद हमारे स्किन को ब्राइट बनाता है, ग्लो आ जाता है इससे, बहुत अच्छा रहता है ये हमारे स्किन के लिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा, बहुत ब्राइट बना देता है स्किन को। तो हम 1 टेबलस्पून यहाँ पे ले रहे हैं honey. 3-4 drops almond oil के ले लो, या फिर आपको जो भी तेल पसंद है, आपका फेवरेट तेल कोई भी जो आपकी स्किन को सूट होता है वो तेल ले लो। मैंने यहाँ पे 3-4 वही बादाम का तेल लिया है। इसके बाद हम लेंगे एक vitamin E capsule. Vitamin E capsule हमारे स्किन को बिल्कुल ब्राइट कर देती है, हमारे पिंपल्स हो रखे हैं उनको हटा देता है, बहुत अच्छी रहती है vitamin e की कैप्सूल्स हमारे स्किन के लिए। बिल्कुल दाग धब्बे हो रखे हैं बिल्कुल हटा देता है, डार्क सर्कल्स हटा देता है। इसके बाद हम लेंगे एक टर्मरिक, एक पिंच ऑफ टर्मरिक हल्दी, बिल्कुल बिल्कुल लाइट सी लेनी है, ज़्यादा नहीं लेनी। हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये पेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ये धीरे धीरे हमारे स्किन को गोरा बना देता है, बिल्कुल ब्राइट स्किन उभर के आने लग जाती है, बिल्कुल कालापन जो होता है वो हटा देता है स्किन से। इसे रेगुलर यूज़ करो। इसे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसे अपनी स्किन पे लगाएंगे। देखो ये बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गया। इसमें देख लेना कोई लम्स वगैरह ना हो। बहुत अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसे अपनी स्किन पे लगाएंगे। मैं आपको अपने हाथों पे लगा के दिखाती हूँ। आप हाथों पे, मुंह पे, गले पे, बहुत कहीं भी लगा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेमेडी है। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो सारे बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। देखिए मैं आपको अपने हाथों पे लगा कर दिखा रही हूँ। इसे हाथों पे 2-3 मिनट लगा लो और 2-3 मिनट रब करो ऐसे सर्कुलर वे में। इसे रब करने के बाद 2-3 मिनट अच्छी तरह से रब करने के बाद हम इसे कुछ देर के लिए छोड़ देंगे सूखने के लिए।
ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेमेडी है। इसमें जो मैंने दही डाला है, जो शहद डाला है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है स्किन के लिए। अब देखिए मैं इसे वॉश करके दिखा रही हूँ कितना अच्छा स्किन आया है, बिल्कुल Glowing skin लग रही है, जैसे बिल्कुल सीरियल्स में दिखाते हैं ना glowing skin. Thank you for watching, bye bye.